पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ जिंदाबाद जिंदाबाद। पंचायत सचिवालय।
पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ पिछले कई महीनों से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बैठे हुए हैं राजभवन के समक्ष, लेकिन आज इनके मन में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश जो है वो पोड़ैया हाट विधायक प्रदीप यादव के खिलाफ में। हम लोग इनसे सीधे जुड़ेंगे और इनसे जानेंगे कि आखिर ये नाराज़गी क्यों, क्योंकि इन लोग लगातार अपनी मांग को लेकर के सरकार के पास जा रहे थे। क्या कुछ बातें आप लोगों तक पहुंची जिसके वजह से आप कांग्रेस के विधायक प्रदीप यादव पर नाराज़गी व्यक्त कर रहे हैं, आक्रोश जो है वो आप लोगों के मन में है?
कल जो है महागठबंधन जो इंडिया जो इंडिया करके जो गठबंधन बना है पार्टियों का, कल देवघर में कार्यक्रम था इनका सभी इंडिया का गठबंधन के नेताओं का। कल प्रदीप यादव जी कल वहाँ पे मंच में बोले हैं कि ये पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक जो हैं ये केंद्र की योजनाओं को करने के लिए नियुक्त किए गए थे और केंद्र के द्वारा नियुक्त किए गए थे और ये केंद्र के जितनी भी योजना है उनको ये लोग करते हैं, ये स्टेट का जो है इन लोग नहीं है और अठारह हज़ार लोगों को नौकरी स्टेट सरकार कहाँ से देगी। तो इन बातों को जब इनकी वीडियो हम लोग तक भी आई तो हम लोग ये बोलना चाहेंगे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक के जितने साथी हैं कि अगर जो चीज़ की जानकारी किसी भी विधायक को, हम ये नहीं बोल रहे हैं कि सिर्फ प्रदीप यादव जी को, झारखंड में किसी भी विधायक को अगर जानकारी स्वयंसेवक के विषय में नहीं है तो उनको बात मंच से नहीं करना चाहिए। अगर उनको इतना वो काबिल है और इतना ज्ञानी आदमी है झारखंड के विषय में अगर वो जानते हैं तो वो आके हमसे बात करें, हम उनको बताएंगे कि हम कौन स्वयंसेवक हैं और आपके दिमाग में जो स्वयंसेवक है वो कौन स्वयंसेवक है। वो बोलते हैं कि पूरे भारत में स्वयंसेवक है। अरे भाई, आपको ये पता नहीं है कि हम पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक के आर एस एस के एजेंट थोड़ी हैं जो आप बोल रहे हैं कि पूरे भारत में है। तो मैं माननीय विधायक जी को बता देना चाहूँगा, यही स्वयंसेवक अगर चाह गया ना तो आप जीवन में कभी विधायक नहीं बनिएगा।
हम आपको एक बार वो पूरी जो बातें हैं जो प्रदीप यादव मंच से कह रहे हैं और जिसके बारे में इन्होंने जिक्र किया है, हम आपको सबसे पहले वो बयान सुनाते हैं जो सीधे मंच से उनकी ओर से कहा जा रहा है। सीधा आप सुनिए उस ऑडियो को, क्या कुछ उन्होंने इस यहाँ पर कहा है।
हो। अभी स्वयंसेवक बता रहे, हम गहराई से चीजों को जानते नहीं और दोष ठहरा देते हैं झारखंड सरकार। ये देखते नहीं कि भारत सरकार जितनी योजनाएं चलाई, सारी योजनाओं का यही हाल है। भाई ये योजना स्वयंसेवक की योजना राज्य सरकार की योजना नहीं है, ये तो पूरे देश में स्वयंसेवक है।
और आपको जो दी जाती है राशि काम के अगेंस्ट में कि भाई आप एक इंदिरा आवास का करा दीजिए तो आपको इतना पैसा मिलेगा, ये राज्य की थोड़ो है, ये तो भारत सरकार का नॉर्म्स है। चाह के भी राज्य सरकार अठारह हजार लोगों को परमानेंट नहीं कर पाए। आपको थोड़े तवज्जो दिया जा सकता है, आपकी थोड़ी बात सुनी जा सकती है। आप देखिए नहीं कि कितनी चीजें हैं वो।
पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ पिछले कई महीनों से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बैठे हुए हैं राजभवन के समक्ष, लेकिन आज इनके मन में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश जो है वो पोड़ैया हाट विधायक प्रदीप यादव के खिलाफ में। हम लोग इनसे सीधे जुड़ेंगे और इनसे जानेंगे कि आखिर ये नाराज़गी क्यों, क्योंकि इन लोग लगातार अपनी मांग को लेकर के सरकार के पास जा रहे थे। क्या कुछ बातें आप लोगों तक पहुंची जिसके वजह से आप कांग्रेस के विधायक प्रदीप यादव पर नाराज़गी व्यक्त कर रहे हैं, आक्रोश जो है वो आप लोगों के मन में है?
कल जो है महागठबंधन, जो इंडिया जो इंडिया करके जो गठबंधन बना है पार्टियों का, कल देवघर में कार्यक्रम था इनका सभी इंडिया का गठबंधन के नेताओं का। कल प्रदीप यादव जी कल वहाँ पे मंच में बोले हैं कि ये पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक जो हैं ये केंद्र की योजनाओं को करने के लिए नियुक्त किए गए थे और केंद्र के द्वारा नियुक्त किए गए थे, और ये केंद्र के जितनी भी योजना है उनको ये लोग करते हैं, ये स्टेट का जो है इन लोग नहीं है, और अठारह हज़ार लोगों को नौकरी स्टेट सरकार कहाँ से देगी। तो इन बातों को जब इनकी वीडियो हम लोग तक भी आई तो हम लोग ये बोलना चाहेंगे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक के जितने साथी हैं कि अगर जो चीज़ की जानकारी किसी भी विधायक को, हम ये नहीं बोल रहे हैं कि सिर्फ प्रदीप यादव जी को, झारखंड में किसी भी विधायक को अगर जानकारी स्वयंसेवक के विषय में नहीं है तो उनको बात मंच से नहीं करना चाहिए। अगर उनको इतना वो काबिल है और इतना ज्ञानी आदमी है झारखंड के विषय में अगर वो जानते हैं तो वो आके हमसे बात करें, हम उनको बताएंगे कि हम कौन स्वयंसेवक हैं और आपके दिमाग में जो स्वयंसेवक है वो कौन स्वयंसेवक है। वो बोलते हैं कि पूरे भारत में स्वयंसेवक है। अरे भाई, आपको ये पता नहीं है कि हम पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक के आर एस एस के एजेंट थोड़ी हैं जो आप बोल रहे हैं कि पूरे भारत में है। तो मैं माननीय विधायक जी को बता देना चाहूँगा, यही स्वयंसेवक अगर चाह गया ना तो आप जीवन में कभी विधायक नहीं बनिएगा।
हम आपको एक बार वो पूरी जो बातें हैं जो प्रदीप यादव मंच से कह रहे हैं और जिसके बारे में इन्होंने जिक्र किया है, हम आपको सबसे पहले वो बयान सुनाते हैं जो सीधे मंच से उनकी ओर से कहा जा रहा है। सीधा आप सुनिए उस ऑडियो को, क्या कुछ उन्होंने इस यहाँ पर कहा है।